नमस्ते गुरुजी, जय गुरुजी महाराज, जय गुरुजी साध संगत जी। Shukrana Guruji Maharaj the multilingual सेवादार टीम आप सबका स्वागत करती है। आज एक बार फिर हम सब डिवाइन ग्रंथ Light of Divinity का एक सेशन, एक सत्संग सुनेंगे। आज का सत्संग एनएल एनएल कतरा अंकल ने लिखा था, जो कि अभी उपलब्ध नहीं है। तो आज का सत्संग BILAYATI RAM UNCLE जी पढ़ेंगे। मैं गुरु महाराज, गुरु परिवार की तरफ से उनका स्वागत करता हूं और उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ अपने आप को अनम्यूट करें और सेशन को इनिशिएट करें। Over to you BILAYATI RAM UNCLE जी। जय गुरु जी।
जय गुरु जी, शुक्रिया। गुरु जी, मैं जैसे दिल्ली पुलिस से जब ट्रेनिंग कर रहे थे तो वहाँ ये नमस्ते राम राम ये सब कुछ खत्म होके जय हिंद था। वो जय हिंद जब होता था यानी कि हिंद की जय हो, कोई भी काम करो उसमें ये देखो कि हमारे देश को आ, कोई नुकसान तो नहीं हो रहा। यहाँ जब हम किसी का नाम लेते हैं तो तब भी नाम लेने के साथ में उसकी एक पिक्चर माइंड में जरूर आती है। तो पहले जब 2006 में जाना शुरू किया तो, तो ये जय गुरुजी आपस में नहीं होता था, लेकिन बाद में महसूस किया कि गुरुजी को मानने वाले कैसे उनको करें। तो ये जैसे राम राम का एक चलन चला था कि दो बार राम राम करने से 108 माला मनकों की माला पूरी हो जाती है। तो हमारा भी जब जय गुरुजी शुरू हुआ कि गुरुजी जैसे जय हिंद है तो गुरुजी का है कि जैसे गुरुजी मुंह से निकलेगा तो कहीं ना कहीं अंदर गुरुजी का जो अक्स है वो कहीं ना कहीं जरूर ब्लिंक करेगा। और ये भी उनको एक तरीका है याद करने का। गुरुजी जब पंचभूत शरीर में अवतरण हुए थे इस धरती पे इस बीसवीं सदी में, तो उनको पता था किसका कल्याण करना है और कब तक कल्याण करना है, इस चोले में रह के किस किसको दर्शन देने हैं, वो सब कुछ उनका डिसाइडेड था। उसमें मतलब हमारा आपका कोई ऐसा वो नहीं है। लेकिन उनको ये भी पता था कि उनके चोला छोड़ने के बाद में जो वो सत्संग ओरल कराते थे कि गुरुजी ने कभी ना प्रवचन दिए ना प्रवचन सुने, वो प्रैक्टिकल करते थे संगत के साथ में और वो खड़े होके उनसे वही सत्संग वो कराया करते थे। लेकिन ओरल है कि आपकी वाणी है व्योम में, इस वातावरण में जो है ना लुप्त हो जाएगी। अब उसको कैसे प्रिजर्व किया जाए कि आगे की संगत को मिले, तो गुरुजी ने अपने रहते दो काम ऐसे किए। एक तो गुरुजी का आश्रम की साइट जो बनवाई, जो आज बड़े काम आ रही है, और मैं भी आज जिस प्लेटफॉर्म पे हूँ तो वो भी वही है जो गुरुजी ने चला। गुरुजी को पता था कि इसकी आज आने वाली वक्त में जो है ना गुरुजी की संगत को जरूरत पड़ेगी। कोरोना के टाइम में इसने बहुत संगत को तारा और जोड़ा भी बहुत ज्यादा।
दूसरा, फिर गुरुजी ने अपने रहते अपनी उस्तत का जो एक तरीका जो था कि जो गुरुजी के एक्सपीरियंस संगत के साथ में थे, क्योंकि हम अपनी आप बीतियों को या तो ओरल शब्दों में बयान कर सकते हैं या फिर उसको कलमबद्ध कर सकते हैं। शब्दों में बयान किया वो कहीं खो जाएगा, किसी हमने क्या कहा, आगे क्या सुना, कितना उसमें से याद रहा, तो वो एक अलग चीज है। जैसे श्रुति हुआ करती थी, किसी से सुना उसको फिर कलमबद्ध कर लिया। तो वही गुरुजी ने किया है कि उन्होंने जो संगत के एक्सपीरियंस थे उनको एक बुक शेप दे दी जो Light of Divinity थी। और वो गुरुजी समझते थे कि ये एक ऐसी धरोहर है जो उनको, उनके उस जिस तरह से वेद आए, पुराण आई, महाशिव पुराण आए, जितनी पुराने हैं वो सारे आए, वो सब कुछ आए, वो किसी न किसी उसके है कि आगे हैंडओवर होती जाए और उसमें जैसा है वैसा का वैसे ही आगे तक जाए। तो गुरुजी ने भी जो सत्संग की एक कंपाइल कराया तो वो उसका में भी यही था कि गुरुजी की जो कृपा है, गुरुजी की जो एक्सपीरियंस है संगत के साथ में, उसको कलमबद्ध करके कैसे आने, जो आगे जुड़ने वाली संगत है उसको कैसे दिया जाए। आज मैं एन एल सप्रा जी अंकल हैं जिनका इसमें छपा हुआ है पेज नंबर 315 पे, लेकिन जैसे अंकल से बात हुई थी, सुरेश अंकल से बात हुई थी कि कोशिश करने के बाद भी उनसे कांटेक्ट नहीं हो पाया या उनका कांटेक्ट नंबर या नहीं बन पाया, जिससे कि, लेकिन उनके से कांटेक्ट ना होने की वजह से गुरुजी ने ये मेहर मेरे ऊपर की कि मुझे मौका मिला कि उनका सत्संग में रीड करूं इस आप सबके सामने। इस सत्संग की सबसे बड़ी जो एक कमाल की चीज है वो है कि पूरी जो Light of Divinity है उसमें एक सत्संग का टाइटल है जो इसका है, जो इन्वर्टेड कोमाज में, जिसमें है I have brought her back from heaven. बाकी जितने भी टाइटल हैं सत्संग के वो वैसे हैं, लेकिन ये इन्वर्टेड कोमाज में, इसका मतलब ये एन एल सप्रा के शब्द नहीं है, ना उनकी सोच है। जब इस सत्संग में अंदर जाते हैं तो तब पता लगता है कि ये जब गुरुजी के अपने बोले हुए शब्द हैं जो उन्होंने इस अपने सत्संग को टाइटल दिया है। इसका कृपा कैसे होती है, 98 मई 98 में वो पहली बार गए और आगे उनकी जो जर्नी कैसे बढ़ी उसमें से कुछ इंस्टांसेस जो है ना उन्होंने सत्संग के रूप में जो कलमबद्ध किए और इसमें आए हैं गुरुजी की कृपा से, मैं उसको रीड करता हूँ। My wife had been suffering from rheumatoid arthritis and joint pains for a number of years. उन्होंने जो अपना जो सबसे फर्स्ट और फॉरमोस्ट जो उसकी उनकी परेशानी थी कि उनकी पत्नी जो है, वाइफ जो है, और रूमेटाइड अर्थराइटिस जो गठिया से जो है ना वो थे और जॉइंट पेन से और काफी सालों से। She had undergone treatment at AIIMS for about 6 years and homeopathic treatment thereafter, but with, without my lasting relief.
उन्होंने बताया कि वो छह साल से एम्स में थे और उसके बाद उन्होंने होम्योपैथी की भी वो दवाइयां की, लेकिन उनका उस जो जॉइंट पेन था, जो अर्थराइटिस था, उससे उनका पीछा नहीं छूट रहा था। Due to joint pains she found it difficult to walk. कि वो उस पेन की वजह से, गठिया की वजह से जो है वो चलने में भी दिक्कत करते थे। She also needed support while sitting down and getting up. कि वो उठने बैठने में भी उनको किसी सहारे की जरूरत पड़ती थी, अदरवाइज वो नहीं अपने आ, सहारे अप, अपने दम पे वो ना उठ पाते थे, ना ठीक से बैठ पाते थे। उन्होंने आगे बताया, one day in May 1998 our daughter told us about Guruji. कि उनकी बिटिया थी जिन्होंने मई अट्ठानवे में उनको बताया गुरुजी के बारे में, and asked us to come over with a copper tumbler to seek his blessings. क्योंकि जैसे हम सुनते हैं वैसे ही हम आगे चलते हैं। बिटिया को देखा हुआ गुरुजी ने टम्बलर ब्लेस किया है, लेकिन वो खास उसके लिए होता है, मतलब सबके लिए नहीं है कि हर एक के हाथ में होगा, क्योंकि उसकी एक व्यवस्था भी है। वो पांच दिन की दवाई नहीं है कि उसको लिया और खा के चल दिया। उन्होंने आगे जो बताया कि the next day we had Guruji darshan for the first time, कि अगले ही दिन वो के दर्शन उनको प्राप्त हुए। And paid our respect, Guruji very kindly bless the copper tumbler. ये अगले दिन जब वो गए तो गुरुजी ने उनके जो जो कॉपर का टम्बलर लेके गए थे, जो वो था लोटा था, उसको गुरुजी ने ब्लेस किया बहुत ही प्यार से, मतलब वो था उसमें। My wife was instructed to fill the tumbler with water every night. कि उनको जो इंस्ट्रक्शंस मिली कि ये जो टम्बलर जो ब्लेस कराया है उसको हर रात को वो भरना है। To drink half the water in the morning, उसमें से आधा सुबह जो है ना ग्रहण करना है, पी ले, पी लेना है। And to use the other half for bathing, और आधा जो बच जाता है वो आपके बाथिंग जो नहाने का जो पानी है, जल है, उसमें डाल के और तब आपने स्नान करना। After some time her condition improved, मतलब ये प्रोसेस करने के बाद में जो टम्बलर जो गुरुजी ने ब्लेस टम्बलर था उसको इस्तेमाल करने के बाद में उनको उस प्रोसेस में इंप्रूवमेंट लगा अपनी कंडीशन में। With time her joint pains subsided, कि उनका जो टाइम के बाद जो है उनका पेन जो है वो धीरे धीरे कम होने लगा, कम होता गया। By Guruji's grace the stiffness and pain in her joints decreased considerably. कि गुरुजी की ग्रेस से, उनकी कृपा से उनका जो पेन था वो कंसिडरेबली मतलब बहुत अच्छे तरीके से वो कम होता जा रहा था regular.
And she can sit, stand and walk on her own. तो जो उनकी इनिशियल वो थी कि वो चल नहीं पाते थे ठीक से, उठने बैठने में सपोर्ट की जरूरत पड़ती थी, वो चलने भी लगे और उठने बैठने भी लगे। ये एक फेज है उस सत्संग का। उसके बाद अगले पैरे में अप्रैल 2005 टू my wife's rescue, कि अप्रैल 2005 में, यानी कि 90 मई 98 में पहली बार गुरुजी के दर्शन उन्होंने किए और 9 अप्रैल 2005 तो ऑलमोस्ट 7-8 साल के उसमें उनको फिर दोबारा गुरुजी ने उनको उनकी वाइफ के रेस्क्यू के लिए आए Guruji. During the routine fitness checkup at Sitaram Bhartiya hospital, she was found to be having abnormally high blood pressure 230 by 120 mmHg. उन्होंने बताया कि उनको दिक्कत थी और जब हॉस्पिटलाइज किया उनको और उनका बीपी जो चेक किया गया तो वो ब्लड प्रेशर चेक किया तो वो 230 बाई 120 रहा। She was kept under observation for a few hours and advised to take medicine regularly. उनको कुछ टाइम के लिए ऑब्जर्वेशन में रखा हॉस्पिटल वालों ने और उनको मेडिसिन एडवाइस की कि भाई आप मेडिसिन लें। After 2 weeks she had a severe attack of bronchitis. उधर उनको वो तो था ही, ब्लड प्रेशर तो था ही, लेकिन 2 वीक के बाद में उनको ब्रोंकाइटिस जो सांस का जो दमे का जो एक जो है वो अटैक आया काफी severe. As the she had a breathing problem, she was also advised to use a inhaler. यानी कि जो उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम थी उसको इनहेलर यूज करने के लिए डॉक्टर्स ने बोला। One afternoon she was suddenly she was suddenly unfortunately uncomfortably and breathless. कि एक दोपहर बाद जो है वो अचानक से वो अनकंफर्टेबल फील करने लगे और सांस लेने में उनको दिक्कत लगी। By the time the tumbler could be fixed, she had lost consciousness. और उस ब्रोंकाइटिस जो उनको अटैक हुआ था उससे ऐसी पोजीशन होगी कि उनको सांस लेने में और अनकॉन्शियस हो गए वो। She came to after a few month minutes, और कुछ मिनट बाद वो वापस आए, but was restless and sad. वो मतलब बहुत अनकंफर्टेबल फील कर रहे थे। उन्होंने बोला something is wrong with me today, कि कुछ मेरे साथ गलत हुआ है आज। Soon she calm down and fell asleep. उसके बाद वो थोड़ा शांत हुए और उसके बाद वो सो गए। Late at night our daughter called up देर रात में उनकी बिटिया ने उनको फोन किया और कहा कि that Guruji had told, कि गुरुजी ने बोला है that her mother was very sick and should should be admitted to the Ashlok hospital the next morning. मतलब गुरुजी ने उनको मैसेज किया कि आपकी मदर जो है ना बहुत ज्यादा बीमार हैं और उनको नेक्स्ट मॉर्निंग जो है ना आशलोक हॉस्पिटल में एडमिट कराया जाए। मतलब कहाँ तक गुरुजी वो लेके चलते हैं कि हॉस्पिटल भी उनको बताया, उसको जो नहीं पता था कि मदर का ऐसा ऐसी पोजीशन चल रही है, उनको बता के उनको कन्वे कराया वो message. Accordingly she was admitted with Guruji blessings, everything went off well. कि गुरुजी उनको वहाँ एडमिट कराया और उसके बाद वो सब कुछ जो है वो ठीक होने लगा गुरुजी की ब्लेसिंग से। And there were no complications. जो उनको पहले दिन पहली रात जो उनको परेशानी हो रही थी वो ऐसी कोई कॉम्प्लिकेशन उनको नहीं आ रही थी। She made a speedy recovery, और वो बहुत जल्दी अपनी उसको जो हेल्थ को उसको रिकवर कर रहे थे। And was discharge from the hospital after fortnight. और एक फोर्टनाइट के बाद मतलब पंद्रह दिन के बाद वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुए, घर आए। After she had recovered fully, जब वो पूरी तरह से ठीक हो गए, स्वस्थ हो गए, she went to Guruji darshan, वो गुरुजी के दर्शनों के लिए गए, एंड ब्लेसिंग्स। और ब्लेसिंग नेचुरली है कि गुरुजी के दर्शन करेंगे तो वहाँ से वापसी में जो इंटर्न जो मिलनी है वो तो ब्लेसिंग्स ही मिलनी होती है। A devotee named Mrs Mehta inquired about her health. Guruji की एक डिवोटी थी जो संगत थे, उन्होंने जो मिस्टर मिसेस मेहता थे, उन्होंने अंकल की आंटी से जो है उनको उनकी हेल्थ के बारे में पूछा। We were near Guruji and he said to Mrs Mehta, वो गुरुजी के पास ही बैठे हुए थे। तब गुरुजी ने मिसेस मेहता को बोला कि I have brought her back from heaven. ये जो इसका टाइटल है कि मैं इनको हेवन से वापस लेके आया हूं। ये गुरुजी के शब्द थे जो मिसेस मेहता को बताए गए उनके उनके लिए, जो सपरा अंकल की आंटी थे। Immediately we knew that Guruji was an incarnation of God, कि वो ईश्वर के अवतार हैं। उनको तब पता लगा कि जो मौत को जिंदगी में बदल सकते हैं। Guruji has showered his blessings on our entire family, कि गुरुजी की जो ब्लेसिंग्स हैं वो पूरे उस फैमिली के ऊपर बरस रही हैं। Our son and daughter are also his devotee, उनके बेटी और बेटा दोनों जो है गुरुजी के डिवोटी हैं। And with Guruji's blessings are doing well in life, अपनी जिंदगी में वो गुरुजी की ब्लेसिंग से बहुत अच्छा कर रहे हैं। The entire family is grateful to Guruji for his blessings, और सारी फैमिली गुरुजी की शुक्रगुजार है कि उन्होंने अपनी शरण में लगाया और उनको ब्लेस किया।
गुरुजी के जो शब्द हैं कि I have brought her from heaven. गुरुजी की शरण इसका मतलब हेवन से कहीं ज्यादा बड़ी है। जैसे सचखंड गुरुजी के चरणों में, गुरुजी का जो शरण में जो लिया है वो उस स्वर्ग से भी कहीं ज्यादा स्वर्णिम है, खूबसूरत है, ब्लेस्ड है। तभी गुरुजी ने बोला था कि मैंने स्वर्ग से वापस लाए हैं। तो जहां गुरुजी के शरण में जो भी है, गुरुजी के चरणों में जो भी है, वो उतना ही ब्लेस्ड है। जैसे अंकल ने बताया है, उनकी फैमिली, उनके बच्चे, उनकी वाइफ, वो सब जो ब्लेस्ड। क्योंकि गुरुजी के यहाँ जब जाते हैं, मैं जिन आंटी के थ्रू की वजह से गुरुजी ने अपने यहाँ बुलाया था 2006 में, उनको जब वो जाने लगे थे तो उनको एक मैसेज दिया था। उनकी सबसे बड़ी परेशानी ये थी कि उनके चार बेटियां और उनको दुनिया से कौन बचाएगा, जो उनके खिलाफ जो साजिश हो रही थी, जो कुछ हो रहा था, उनसे कौन बचाएगा। तब गुरुजी ने एक मैसेज दिलाया था संगत के थ्रू उनको, जैसे मिसेस मेहता ने उनके वो बोला, उनको उनको डायरेक्ट नहीं बोला, उनके थ्रू उनको वो मैसेज दिया, ऐसी संगत के थ्रू उनको मैसेज दिया कि तुम और तुम्हारी चारों बिटिया जो है ना मेरे सुरक्षा के घेरे में हैं और तुम्हें दुनिया की कोई भी चीज आ, कुछ नहीं कर सकती। तो जब गुरु गुरुजी का सुरक्षा कवच हो जाता है तो फिर उसके बाद जो है बाकी कुछ बचता नहीं है, क्योंकि मौत का देवता भी जो है ना बिना उनकी परमिशन के वो छू नहीं सकता, ये तय है। क्योंकि ये मेरा खुद का जो है कि तीन लाइफ जो है ना मैं भी लेके बैठा हूँ गुरुजी से, ये उनकी है कि जो लाइन लाइफ एक्सटेंड करते हैं उसका पर्पस क्या है, मतलब क्यों वो एक्सटेंड कर रहे हैं, क्या ऐसा काम हमारा बचा है या क्या ऐसी जिम्मेदारी गुरुजी ने हमें दे, हमें देनी है जिसको वो पूरा कराने के लिए हमें लाइफ एक्सटेंड करते हैं। शब्द में बिल्कुल आया हुआ है कि एक इंसान था जो पूरी जिंदगी उसने लगा दी पैसा कमाने में, जो निन्यानवे का निन्यानवे का फेर होता है, उसका अंत समय आया, वो सामने खड़े हो गए जी चलो, वो कहने लगे जी मैंने तो सारी जिंदगी कमाया, एंजॉय तो मैंने किया ही नहीं, मतलब जो पैसा कमाया उसको मैंने एंजॉय नहीं किया, तो मुझे कुछ तो टाइम दे दो, मैं कम से कम इसको एंजॉय तो कर लूं। उसने कहा जी नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। कह रहे जी एक करोड़ ले लो, कह रहे जी बात ही नहीं बनेगी, कह रहे पांच करोड़, उसने सारी दौलत की बात कर दी कि सारी दौलत ले लो, पर ये जो मैंने कमा के रखा है, जो इकट्ठा किया है जोड़ जोड़ के, पता नहीं कितनों का मैंने हाय लिए, कितनों का मैंने बेईमानी की है, क्या कुछ किया है, और करने के बाद में मेरे किसी काम नहीं आया पैसा, क्योंकि जब एंजॉय करने का वक्त था तब मेरा जाने का वक्त हो गया। तो उन्होंने कहा ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो ये सबके लिए है।
मैं साक्षात एक बार एक बस के नीचे में आया था और दोनों पिछले टायर अपने सिर पे मैंने देखे हुए हैं। कैसे उसके नीचे से निकला हूं, कैसे पलटी मारी है कि मुझे नहीं पता। बस वाले ने बस नहीं रोकी और मैं उसमें से निकल गया और एक हाथ की एक रेडियल हेड उस उस पूरे प्रोसेस में टूटी, जबकि मेरे को कंफर्म था, जितने नजदीक मैंने टायर देखे उस हिसाब से मेरा बचना मुश्किल था। पर उन्होंने किसने निकाला है ये तो महाराज ही जानते, क्योंकि उनके अलावा कोई है ही नहीं जिंदगी में। उसके बाद बिटिया को दिखाया था मॉर्निंग में कि मेरी डेथ हुई है, मेरी डेड बॉडी घर पे आई है और आ, सारे रिश्तेदार पड़ोसी सब बैठ के रो रहे हैं मेरी डेड बॉडी के ऊपर। और रात को जब मैं एक बजे एक दो बजे घर पहुंचता हूँ हॉस्पिटल से पूरा थाई तक जो है ना वो लेके, तब बिटिया ने बताया कि तो गुरुजी ने तो बताया था आज तुम्हारी जो है ना डेथ हुई है और डेड बॉडी आई है। तो उस डेथ को इतना कन्वर्ट किया कि एक छोटा सा पाँव में एक पीस का टुकड़ा वो तोड़ के वहीं छूटा हुआ है, जो आज तक उसने तंग नहीं किया। पर जिंदगी को मौत में बदलते तो दुनिया देखती है, लेकिन मौत को जिंदगी में बदलते महाराज की कृपा है, क्योंकि रीराइट इनके हाथ में है। आपके जो आप कर्मों से, पिछले कर्मों से जो लिखा के लाई है, जो इस कर्म में लिखवा लिख रहे हो अपने, क्योंकि हम अपना भाग्य खुद ही लिखते हैं अपने कर्मों से। जैसे कर्म करेगा वैसे फल मिलेगा, गीता में है। तो वो ये कि हम अपने भाग्य खुद ही लिखें, पीछे क्या लिख के आए हैं कि कैसे कर्म करें, उस हिसाब से भाग्य लिखा, उस हिसाब से जन्म हुआ, उस हिसाब से सांसें मिली, उस हिसाब से इस जन्म में कृपा हुई। तो उसके उसके हिसाब से ही होता है। तो हम जो कराए वो कहते हैं कि जो किस्मत में लिख के आ गया उसको कोई नहीं टाल सकता। पर महाशिव जब महा गुरु रूप में जब इस धरती पे आते हैं, उसके पास एक ऐसी ताकत है कि आपकी डेस्टिनी को रीराइट कर सकते हैं। जो लिखा है उसको रबर से, वो रबर है जिससे मिटा देंगे और उस पर नई इबारत लिख देंगे। तीसरा वो था जब हॉस्पिटल में डॉक्टर ने बोल दिया था मेरे को कि जी आप को लग रहा होगा ठीक है, लेकिन अंदर से सब कुछ खत्म हो चुका है, मल्टीपल ऑर्गन फेलियर शुरू हो चुका है। तो मैंने डॉक्टर को एक ही चीज बोली थी, मैं कहा जी मैं रहने के लिए भी तैयार हूँ और मैं जाने के लिए भी तैयार हूँ। ये मेरा भरोसा था मालिक पे। मुझे पता, मुझे ये था कि वो जो करेंगे मेरे लिए, मतलब जो गुरुजी की मर्जी वही मेरी अर्जी, मेरी अपनी तरफ से कोई ना इच्छा है ना मांग है, तो वही है। मैंने डॉक्टर से ये बोला था, मैं कि मैं रहने के लिए भी तैयार हूँ और जाने के लिए भी तैयार हूँ, मुझे कोई झटका नहीं लगेगा, अगर मेरा जाने का वक्त आ गया तो मुझे कोई दिक्कत नहीं। फिर मैंने डॉक्टर से यही बोला था कि जी आपके हाथ में आप तो उतना ही करो, बाकी जिसके हाथ में उसे करने दो। ये दो उसके प्रतीक थे कि मेरे अंदर वो सब्र था, वो भरोसा था कि मालिक जो करेगा ठीक करेगा जी, ईश्वरम करोति तो शोभनम करोति। और मैंने वो रात गुजारी है जब साक्षात तीन चीजें मेरे को लेने के आ रही थी और जहां उनका हाथ पड़ता था वहां से गुरुजी उठा के दूसरी जगह रखते थे। और अगले दिन से वो असलियत, असली चीज पता लगी जिससे दिक्कत थी। और ये मेरे इस प्रोसेस में जाने से पहले ही संगत को बता दिया था कि BILAYATI UNCLE का टाइम हो गया है और मैंने उसको लेके जाना है।
जो संगत उस दिन सेवा में मेरे पास हॉस्पिटल में थे, मैं इधर देख रहा हूँ अपने आप को कि मैं, मेरे को ले जाने के लिए आए हुए हैं, और उधर वो खड़ा होके मेरे पास ये देख रहा है, जिसने बाद में मेरे को बताया कि उस दिन आप जब जा रहे थे तो मैं देख रहा था और मैं गुरुजी से अरदास कर रहा था कि गुरुजी आज इनके परिवार का कोई नहीं है और लिहाजा अगर आज इनको कुछ हो गया तो मैं किसको क्या जवाब दूंगा कि आपके होते हुए भी जो है ना ऐसा हुआ, और मुझे नहीं पता आपने क्या करना है। पर वो ये तीन ऐसे जो लिंक थे उससे था कि मेरे जो है डेथ कंफर्मेशन थी डॉक्टर के हिसाब से, उन आंटी को जो गुरुजी ने मैसेज उसके हिसाब से, और जो मैंने देखा वो भी, और जो अंकल ने मेरे को बताया जो मेरे को मरता हुआ देख रहे थे मेरे जो था उन्होंने, क्योंकि कई चीजें हैं जो मैंने महसूस की, कई चीजें उन्होंने महसूस की, उसको शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। पर मैंने वो जो नजारा देखा है, जो गुरुजी को उसके देखा है, और बहुत संगत है गुरुजी की जिनकी हाथों की रेखाएं बदलती तो हैं, कर्मों से कहते हैं बदलती हैं, लेकिन उसके उसके बावजूद भी जहां ये डॉक्टर ये, ये ज्योतिषी में ये कहते हैं कि आपकी रेखा खत्म है, इसके आगे आपकी जिंदगी नहीं है, और उससे आगे जब सरवाइव करते हैं तो तब समझ में आता है कि किसकी कृपा है। और सबसे जो प्रीशियस चीज है इस जो पंचभूत शरीर है, इसके अंदर सबसे जो महंगी चीज है वो आत्मा का वो है। जब तक वो इसके अंदर है तब तक इसको सजीव मानते हैं, और जैसे ही वो उसको निकल गई उसको मुर्दा और निर्जीव मानते हैं। बाकी सब कुछ पूरा शरीर ठीक है, लेकिन उसमें से जब वो मालिक आत्मा को बाहर कर देगा तो वो ये सब मिट्टी है और इसका डिस्पोजल ही होना है, यानी कि एक तरह से पैकिंग मटेरियल है। असली चीज तो मालिक को चाहिए जो उसको है। इस पूरे शरीर की कुछ तब तक जरूरत है जब तक जो मालिक चाहते हैं कि उन तक पहुंचने का एक जरिया है, एक वाहन है। इसके अंदर जो बैठा आत्मा स्वरूप है जो वो वहां तक पहुंचे उसके लिए एक वाहन है। तो जिस तरह से एक गाड़ी चलती है, उसके पहिए चलते हैं, उसके स्टीयरिंग वो सब कुछ चलते हैं, उसी तरह हमारा शरीर चलता है, हमारा मुंह चलता है, सब आंखें चलती हैं, सब कुछ चलता है। लेकिन असल में मालिक ने एक ये वाहन, शरीर को एक वाहन की तरह इस्तेमाल किया। इसको जब इसका वो खत्म हो गया, आपका डेस्टिनेशन आ गया, आप छोड़ के अंदर चले जाओगे। तो गुरुजी जो बोलते थे जो मैं देने आया वो तो मानते ही नहीं है कोई, तो वो वही चीज है कि उस आत्मा को उस परमात्मा तक ले जाना। और जैसा होता है आत्मा का है कि उसके उसमें जो कर्मों के जो हमारे तालिक है उसकी सफाई वो हमारे सोच से और हमारे कर्मों को ठीक करने से हो। आज जो ये सपरा अंकल का जो सत्संग का जो मेरे को रीडिंग करने का मिला वही है कि जब स्वर्ग से भी निकाल के गुरुजी अपनी शरण में रखते हैं तो इसका मतलब उनकी शरण जो है ना स्वर्ग से, स्वर्ग के हजारों स्वर्ग से कहीं ज्यादा उनकी वो बड़ी है ब्लेसिंग्स गुरुजी की।
और ये गुरुजी के उस्तत करने का तरीका ही है कि गुरुजी जो बना के छोड़ के गए, सत्संग कराते हैं, उसमें जो गुरुजी प्रैक्टिकल करते हैं संगत के साथ में, उसको माउथ ऑफ वर्ड्स जो है ना गुरुजी सत्संग के रूप में कराते हैं। और कुछ संगत को जो कृपा की है गुरुजी ने कि उन, वो अपने सत्संग को राइटिंग करके, मतलब कलमबद्ध करके, वो एक धरोहर है जो आगे तक वो रहे ना रहे। क्योंकि जैसे अभी सपरा अंकल हमें मतलब अंकल को कांटेक्ट करने की कोशिश की, नहीं मिल पाए, तो जो 31 मई 2007 से पहले की संगत है जो साक्षात गुरु जी ने अपने सामने बैठाई, एक उन्होंने ऐसा मौका दिया कि उस स्वरूप के साक्षात दर्शन किए, वो इसी तरह से वो एक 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 करके जो है ना गुरु जी अपने पास ले जाएंगे। फिर बचेगा क्या? अगर ये शब्द हमने बोल दिया, उसको उसको प्रिजर्व करने का यही तरीका है, या तो एक कोई बुक शेप में हो, या जैसे आज ये एक उसमें वो किया जा रहा है, रिकॉर्ड किया जा रहा है, और वो आगे तक वो रहे, वो संगत तक जाए। क्योंकि गुरुजी की ब्लेसिंग्स को जितनी बार जितने संगत के साथ में शेयर करेंगे तो जो सुनता है उसके लिए तो है ही, उसके तो कल्याण करना ही करना है, लेकिन जो सुनाता है वो भी उसको वो जिंदगी जीने को मिलती है, वो पल जीने को मिलते हैं जिस जिन पलों में गुरुजी के सामने बैठ के या गुरुजी की जो ब्लेसिंग्स महसूस की और अपने जिंदगी के जो कष्टों को निकलते हुए देखा है, वैनिश होते हुए देखा, फना होते हुए देखा है, उस उस क्षणों को फिर दोबारा से जीने का मौका देते हैं। तो गुरु परिवार की ये बहुत बड़ी कृपा है कि हम जैसों को उन क्षणों में वापस ले जाने के लिए कि जब वो वक्त फिर दोबारा जिए, क्योंकि वो इतनी बड़ी धरोहर है कि ये जन्म के जन्मों जन्म बीत जाएं, उसके सहारे हम जो है ना ये जन्म बड़े हंसते खेलते होगा। क्योंकि जो दस परसेंट है, नाइन्टी परसेंट जो गुरुजी काटते हैं और दस परसेंट जो हमसे करते हैं। अब आप एक इंसानी तौर पे अगर सोचें कि किसी से हमने कर्जा ले लिया सौ रुपए, ना तो वो ब्याज ले रहा है, और जो मूल उसने सौ रुपए दिए हैं उसमें से भी सिर्फ कह रहा है मेरे को दस रुपए वापस कर दो, तुम्हारा ये अकाउंट जीरो कर देता हूं। इतना बड़ा साहूकार कौन है, इतना बड़े दिल वाला कौन है कि जो जितना दिया है उसका भी दस परसेंट दे के जो है ना वो आपका अकाउंट जीरो करने को तैयार है, और हम दस परसेंट भी देने को तैयार नहीं। हंस के देंगे। वो कहते हैं कि जितने मुसीबत में आपने किसी से कर्जा लिया है, अगर उसको जितना हंस के आप दोगे तो आपको देने में भी दिक्कत कम होगी और जिसको दे रहे हो उसके लिए भी अच्छा होगा। क्योंकि आप अगर अंदर से कलेश में करके उसको वो पैसे लौटाओगे तो हो सकता है वो आपका कलेश भी उसके साथ उसके पास चला जाए, तो उसके उसके लिए वो बरकत ना हो उस पैसे में, क्योंकि आपकी हाई जा रही है, आपकी वो चले। लेते हुए कोई दिक्कत नहीं है, जब देते हुए देना पड़ता है तो दिक्कत आती है, और वही जब हमें दस परसेंट भुगतना पड़ता है ना, लुटाने के लिए, तब हमें दिक्कत आती है। तब हम यही कहते हैं कि गुरुजी आपकी शरण में आने के बाद भी ये हमारे साथ हो रहा है, ऐसे दुख हमें मिल रहे हैं, ये परेशानी हमारे साथ आ रही है, और मैं आपके ऊपर पूरा भरोसा कर रहा हूँ, आप मेरा सच्चा भाव है, पूरी श्रद्धा है, पूरा भरोसा है, उसके बावजूद भी फेस कर रहा हूँ। लेकिन अकाउंट जर्नल वो कहते हैं कि जिस, जिसकी वस्तु वही ले जाएगा, तो शब्दों में भी है कि जो लिया है वो तो देना ही है, पर इससे आसान तरीका नहीं है कि सौ रुपए में से सिर्फ दस रुपए लौटा के आपका अकाउंट जीरो हो रहा है, ना तो ब्याज लग रहा है, ना आपसे कोई एक्स्ट्रा है, और आप अपनी मर्जी से दस परसेंट भुगतना है, और वो भी मालिक अरेंज करके दे रखता है कि कैसे आप वो दस परसेंट भुगतो। तो आज का जो सत्संग, इसका जो टाइटल है उसमें बहुत बड़ी जो ब्लेसिंग्स हैं कि गुरुजी के शब्द हैं कि मैंने स्वर्ग से इसको लेके आए हैं, तो हमें भी, मेरे जैसे को भी कहाँ जाना था, मैंने नरक जाना था, कहाँ जाना था, उठा के फिर वापिस से कर दिया। और मैं ये समझता हूँ कि गुरुजी की ब्लेसिंग्स हमारे साथ चल रही हैं, तो ये धरती से बड़ा कोई स्वर्ग नहीं। वो कहते हैं कि देवता भी जो है ना इस धरती पे आने के लिए तरसते हैं। ये जो माँ का प्यार, बाप का त्याग, रिश्तों की जो वो खनक, ये सब कुछ इसी धरती पे होती है। तो ये कहते हैं कि वो देवता भी जो है ना यहाँ तरसते हैं आके। जब गुरुजी के यहाँ संगत लंगर किया करती थी, गुरुजी जैसे सत्संग सुनते थे कि गुरुजी पूछते थे भी आज कितनी संगत आई है, तो वो जितने राउंड होते थे उस हिसाब से एवरेज लगा के गुरुजी को बताया करते थे। तो गुरुजी एक ही चीज बोलते थे कि गुरुजी वो कि भाई तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारे साथ कितने देवी देवता वो आके जो है ना लंगर करके गए, उसकी काउंटिंग उनके पास है। तो इस लंगर के लिए, इस सत्संग के लिए, इन सब के लिए वो देवी देवता भी जब तरसते हैं तो गुरुजी की ब्लेसिंग साथ हैं, गुरुजी ने हमारा हाथ पकड़ा हुआ है। तो स्वर्ग भी वो एक कबीर के उसमें है कि उन्होंने कहा स्वर्ग भी नहीं लेना, क्योंकि स्वर्ग में भी आपके पुण्य कर्म जब खत्म हो जाएंगे फिर वापस धरती पे पटके जाओगे, तो मुझे स्वर्ग भी नहीं चाहिए, पर उनकी शरण चाहिए। वो अपने चरणों में रखें, अपने पास रखें, और जो वो देना चाहते हैं वो हमारी अकलदारी में आ जाए और हम उस चीज को समझ पाए और उस रास्ते पे चल के उन तक पहुंच जाएं कि गुरुजी से गुरुजी को मांग बैठे। अगर मांगना ही है तो गुरुजी से गुरुजी को ही मांगना है कि जब वही वो कहते हैं कि जिसके साथ रब है उसके सब है। अगर गुरुजी हमारे हो गए तो बाकी सारी दुनिया सब वो है, क्योंकि सब कुछ उन्हीं का तो है। जय गुरुजी, आज के लिए इतना ही है। गुरुजी की मेहर है, कृपा है, और ये जो शुक्राना गुरुजी का MULTILINGUAL जो प्लेटफॉर्म है, गुरुजी ने ये एक सेवा बख्शी है ये उन चीजों को कलमबद्ध करने का और ये जो रिकॉर्ड करके आगे प्रिजर्व करने का कि आने वाली संगत जो संगत रहे ना रहे, क्योंकि ये चक्र है, जीवन मृत्यु का चक्र है, साँसें पूरी हुई, लौट के जाना है वापस, वापस कब आना है, कैसे आना है, ये मालिक जानते हैं। लेकिन ये धरोहर, गुरु जी के स्वरूप, गुरु जी के ब्लेस शब्द, गुरु जी के सत्संग, ये जो Light of Divinity जो उन्होंने जो ग्रंथ बना के छोड़ा है, ऐसे और जो इसके पार्ट्स बन रहे हैं जो संगत के साथ में, वो सब आगे रखें और आने वाली संगत को गुरु जी की उस्तत करने के लिए ऐसे ही जोड़े रखें। जय Guru ji. Over to Suresh Vasan uncle ji.
जय गुरु जी अंकल। बहुत ही भाव से आपने आज के सेशन को पढ़ा है और मैं तो आपके नरेशन को ही सुनता रह गया। इतना सुंदर तरीके से आपने वो आत्मा का जो ये बताया कि शरीर तो बस मिट्टी ही है, मेन तो ये जो आत्मा है, आत्मा का ही सब खेल है, है ना? अंकल थोड़ा सा इस विषय में और बता सकते हैं तो गुरु परिवार आपका अनुग्रहित रहेगा।
अभी पीछे एक भाव आया था, एक सत्संग में था मैं, वहीं बैठ के जो गुरुजी ने एक वो होता है कहीं, क्योंकि ये जो मेरे से उल्टे सीधे शब्द जो लिखे जाते हैं जिनका मतलब मेरे को भी नहीं पता होता, बाद में देखना पड़ता है। बहुत बहुत से ऐसे शब्द हैं, मैंने कभी उर्दू पढ़ी नहीं, कभी सुनी नहीं इतनी, ना कभी कोई ऐसा इंटरेस्ट रहा कभी। पिछले जन्म में मैं क्या था, क्या मैं पढ़ के आया हूँ, क्या करके आया हूँ, लेकिन जो शब्द आते हैं, जो भाव में शब्द शब्द आते हैं, मैं उनको जब राइट डाउन करता हूँ उसके बाद मैं उनको देखता हूँ ये किसका कोई मतलब भी है, तो बिल्कुल सटीक बैठता है। तो एक सत्संग में था, वहाँ बैठे बैठे जो भाव दिया गुरुजी ने कि आत्मा जैसे एक गहने बनाने पड़ते हैं तो सोने की जो प्योर सोना, जो 24 कैरेट का सोना है, उसमें जो है ना खोट मिलाना पड़ता है, और अगर वापस उसको सोने में कन्वर्ट करना है तो वो खोट तप, तपाने के बाद ही वो निकलता है, उसका उसको तपाया जाता है उन गहनों को, तब जाके वो निकलता है। तो ऐसी जब आत्मा को शरीर रूप मिलता है, पंच तत्वों में उसको रख रख के जो है लाया जाता है, तो ये एक खोट है, क्योंकि हमारे हमारे जो कर्म के खोट है ना, वही इस शरीर को धारण करने के लिए हमारा एक जरिया बनता है। तो जो हमारे कर्मों को खोट है, वो ये पंच तत्व इकट्ठे होके उसको एक वो बनते हैं, और आत्मा के साथ ही एक जिस तरह से सोने के अंदर मिलावट होती है, इस तरह से ये आत्मा के एक मिलावट मान के चले। लेकिन जब इसको वापस मालिक ने वो चाहिए चाहिए अपना सोन ओरिजिनल उसको लेके चलना है, तो इसको भी तपाया जाता है, कर्मों की भट्टी में तपते हैं हम, उसमें इसको जलाया जाता है। और ये जब तक ये शरीर है, इससे जितना काम लिया जा सकता है कि उसके बाद ये मिट्टी है, इसका डिस्पोजल होना है। तो क्या है कि जब उसको उनको वापस अपनी चीज लेनी है तो उसको भी वो प्योर लेंगे।
वो चाहते चाहते वही है, इसलिए बार बार जो धरती पे जो जन्म लेना पड़ता है वो है कि जब तक प्योरिटी नहीं होगी, हमारा आत्मा का शुद्धिकरण नहीं होगा, तब तक हम उन, उनके तक जाने के लिए, उनमें मिलने के लिए जो है ना हम तैयार नहीं हो पाएँगे। तो यही वजह है कि कर्मों का जो खोट हमारे साथ चलते हैं उसको वो कोशिश करते हैं। और एक वो सुना था इसमें जब हम जाना शुरू किया था तब सुनते थे कि एक आंटी एम्पायर स्टेट में गुरुजी के पास बैठी थी, गुरुजी उनसे बात कर रहे थे। तो गुरुजी ने से वो आंटी बोली है कि गुरुजी मैं आपसे बड़ी हूँ। मतलब उन्होंने बोला दुनियावी उम्र जो होती है साल महीने जो उसके हिसाब से। तो गुरुजी ने उनको एक जो जवाब दिया था कि पिछले 600 साल और 10 जन्म से तो मैं तेरे को लेके घूम रहा हूँ। अब ये अभी शब्दों में अभी आता है कि 100 साल के बाद उसके उस कर्म का फल मिला जिसको फांसी की सजा हुई साधु को। अभी एक पीछे सुना जिसमें 108वें जन्म का उसको फल मिला।
जी।
यानी कि मालिक का सब्र देखिए कि पिछले 10 जन्म और 600 साल से संगत को साथ लेके चल रहे हैं कि वो खोट खत्म हो जाए, कर्मों के खोट खत्म हो जाए, हमारी सोच से खोट खत्म हो जाए, और जब वो प्योर हो जाए तो वो अपने अपने में मिला ले, अपने साथ ले चले।
करेक्ट।
और वो कितना मौका दे रहे हैं गुरुजी का गुरुजी का सब्र देखो, गुरुजी का सब्र कितना है कि इतना सब्र है उनको।
शुद्धिकरण वाला प्रोसेस।
और गुरुजी ने आज तक संगत से कोई भी अधिकार की बात नहीं की। गुरुजी ने नहीं बोला कि मेरे मेरे लिए ये पाठ करना जरूरी है, मेरे लिए धूप बत्ती लगाओ, अगरबत्ती लगाओ, कुछ नहीं है। ये सब हमारा भाव है क्योंकि सारी जिंदगी हमने ये सब कुछ किया है। एक भरोसा तो हम कर नहीं पाते। तो ये भाव, श्रद्धा, आस्था, पूजा पाठ, ये सब कुछ बेकार है। तो गुरुजी ने तो सिर्फ संगत के साथ में कर्तव्य निभाए आज तक।
करेक्ट।
और हम जब बात करते हैं गुरुजी से तो अपने अधिकारियों की बात करते हैं कि अपना अपने अपना बाप है तो मांगे किससे ना मांगे, अपने बाप से नहीं मांगे किससे मांगे।
करेक्ट।
जितनी भी अरदास है वो उसमें अधिकारों की बात करते हैं, कभी अपने कर्तव्यों के बारे में तो सोचा ही नहीं कि हमारा भी कोई कर्तव्य है कि हम अपने उस श्रद्धा को, आस्था को, भाव को, भरोसे को जो ना इतना परिष्कृत कर लें, इतना शुद्ध कर लें कि हमारा समर्पण हो जाए जो मालिक चाहते हैं। क्योंकि जब आपका समर्पण हो गया तो फिर सब कुछ उनके हाथ है आप। तो उनका सब्र और हमारा सब्र, हमें अगर कहीं सत्संग में बैठने का मौका मिलता है, अपनी मर्जी आते हैं, अपनी मर्जी चले, यानी कि मालिक, सृष्टि का मालिक सामने बैठे हों और हम तब भी अपनी मर्जी कर रहे हैं। वो जन्मों जन्म तक हम कोशिश कर रहे हैं कि हमें वो चीज दे जाएं जो चीज वो देना चाहते हैं, लेकिन हम नालायकी करके अपने हिसाब से अकल लगा के जन्मों जन्मों तक हम भुगत रहे हैं।
अभी अंकल अभी गुरु संगत गुरु संगत अभी अंधेरे में है ना, अभी भी अंधेरे में है।
वही है कि हम अच्छे से अच्छा चोला बना सकते हैं, अच्छे से अच्छा दरबार बना सकते हैं, सब कुछ अच्छा कर सकते हैं, पर उनको विराजना आपके अंदर है। जो आत्मा का जो वो है ना, उस वहां की सफाई चाहिए उनको। और वो सफाई कब होगी? जैसे जो सत्संग गुरुजी कराते हैं, शब्द को अंदर जाने दें, गुरुजी के सत्संग को अंदर जाने दें। जिस तरह से दवाई अंदर जाके एक्टिवेट होती है, ऐसे ही अगर शब्द को पूरा पूरा जाए, क्योंकि शब्द में आधे घंटे के शब्द में, व्याख्या में एक शब्द की आत्मा होती है। अगर वो हमने पकड़ ली तो गुरुजी जो चाहते हैं हमें समझाना, वो समझ में आ जाएगा। अदरवाइज हम सुने, इसलिए गुरुजी बार बार सुनने के लिए बोलते हैं। जैसे समर्पण का भोला वाले उसमें है कि उसने बताया कि मालिक मैं तो आपकी कुर्सी हूं, आप कुर्सी, मालिक कुर्सी पे बैठे या कुर्सी को सिर पे रखे, कुर्सी ने कुछ नहीं कहना। पूरे शब्द में कितना लंबा शब्द है, उसमें वही चीज बड़े काम की है कि अपने आप को उस तरह से हंड्रेड परसेंट उनको सौंप दो कि आपने ना कोई इच्छा करनी, ना कोई मांग करनी, ना कोई शिकायत करनी है, ना कोई उम्मीद करनी है। क्योंकि अगर आपने सौंप दिया तो इनमें से कुछ भी आपके अंदर नहीं रहेगा।
करेक्ट।
ऐसी वो गुजरी का वाला प्रसंग है या धन्ना जट वाला प्रसंग है, उसमें क्लियर है कि फूल प्रसाद माला विधि विधान सब कुछ बेकार हो जाता है अगर आपका भाव ही नहीं हुआ, भरोसा नहीं हुआ। वो क्लियर उसमें बताते हैं। एक सेवा, एक शब्द में गुरुजी क्लियर उसमें वो बताते हैं कि वो आंटी थे, उनके हस्बैंड और बच्चे बीमार थे, सब जगह भटक लिए, किसी ने बता दिया गुरु की सेवा चल रही है, अगर वहां तुम्हें सेवा मिलेगी तो तुम्हारा ये ठीक, सब कुछ ठीक हो जाएगा। वो उसमें नाम लिखाने जाते हैं, उसको कह देते हैं भाई इतनी आसान नहीं है, जैसे आज चल रहा गुरु गुरु की सेवा वो पर सुखसार है, क्योंकि जब काया कष्ट तो होता है, ये जितने भी अमरनाथ पे जाके बैठ गए या माता वैष्णो देवी बैठ गए, जब तक काया कष्ट नहीं करोगे तब तक वहां नहीं है, वो यहाँ भी है, लेकिन वो कहते हैं इस जो शरीर में जितना कष्ट इसको दे दोगे उतना ही उन तक जाएगा, तो वो काया कष्ट का मामला। तो फाइनली वो रोने लगी, उसको वहां दे दिया। उसके जिस दिन हस्बैंड मरे उस दिन भी उसने एक ही विचार किया था कि मैंने गुरु को वचन दिया है सेवा का, दुनिया की बात तो मैं सुन लूंगी, पहले मैं जाके अपनी सेवा करूंगी, उसके बाद इनका क्रियाक्रम करूंगी। और उसने सेवा भी की जाके और वापस आके उनका क्रियाक्रम किया, लेकिन उसके बावजूद जिसके लिए गई थी, गई थी वो जिंदगी के लिए गई थी, वो जिंदगी जाने के बाद भी उसने भरोसा नहीं तोड़ा, अपना अपना वचन नहीं तोड़ा, वो रेगुलर जाने लगी। उसका बच्चा बीमार था, उसको भी छोड़ के जाती थी बंद करके, क्योंकि उसने जो मालिक ने करना है वो उन्होंने करना है, पर हमें हमें जो करने के दे दिया वो उतना भर तो हम कर लें पूरी ईमानदारी से,
करेक्ट।
ये बिना किंतु परंतु के।
कि हम, हमें क्या एक उम्मीद से कोई काम करते हैं वो उम्मीद नहीं निकली, तो ज्यादातर संगत क्या करती है, जिस वजह से आई गुरुजी के पास में, अगर वो वजह उनको फुलफिल होती नहीं दिख रही, वो मुड़ जाते हैं। ऐसे ही पता नहीं कितने भटके हैं और कितने वो कितने जन्म भटके और ये जन्म भी भटकन में निकल जाएगा, पता नहीं कहाँ से कहाँ चले जाएँगे। तो ये वो गुरुजी ने शब्दों में दे रखा है। एक शब्द में कि जो इसने ब्राह्मण ने अपना बच्चा बेच दिया, राजा ने खरीद लिया, देवता उसके उसके लिए था, चार डेयरी में से तीन डेयरी ढा दी, चौथी डेयरी को उसने प्रणाम किया, राजा ने पूछा क्या किया, कह रहे इंसान के चार सहारे होते हैं जिंदगी में, पहले माँ बाप, कह रहे माँ बाप ने मेरे को अपनी गरीबी दूर करने के लिए बेच दिया, दूसरा राजा जिसकी सारी प्रजा उसकी संतान होती है, उसने अपने यहाँ औलाद करने के लिए मुझे खरीद लिया, देवता मेरे बलि लेने के लिए तैयार है, तो मेरे तीन सहारे जो थे ये मुड़ गए। लेकिन जो चौथा सहारा है मालिक का, जो महाप्रभु महाशिव, उन्होंने उसने कहा कि अब बस तेरा सहारा है, जो दुनियावी तीन सहारे थे वो मेरे धोखा दे गए। और ये हम सबके साथ है, ये तीन सहारे कभी भी धोखा दे सकते हैं। ये दुनिया स्वार्थ की है, रिश्ते स्वार्थ के हैं। जब तक आप उसकी बात मान रहे हो तब तक सब कुछ ठीक है, जिस दिन आपने अपोज कर दिया या काउंटर कर दिया उस दिन वो गड़बड़ा जाता है, क्योंकि उसको आप ऐसा करते जाओ तो बहुत बढ़िया है, और जिस दिन आपने उससे कुछ उम्मीद कर लिया, कुछ मांग लिया, कुछ कर लिया, उसी दिन रिश्ता खराब हो गया। और ऐसे बहुत है दुनिया में कि पैसे पैसे दे दिए या कोई उनकी हेल्प कर दी, जब उसको जरूरत पड़ी मांगने गए तो बस उन्होंने अपना हिसाब किताब या तो रास्ता बदल लिया या ऐसा कर लिया कि वो उनके पास जाएगा ही नहीं दोबारा।
करेक्ट,
तो गुरुजी जो शब्द सुनाते हैं उसको बार बार सुनने के लिए इसलिए बोलते हैं कि उसमें एक आत्मा होती है शब्द की, वो आत्मा ही पहचाननी है। जब तक वो पहचान में नहीं आएगी, जितनी बार भी सुन लो, शब्द भी सुन लो, सत्संग भी सुन लो, तब तक वो अंदर वो एक्टिवेशन उस तरह का नहीं होगा जो जैसा गुरुजी चाहते हैं। मतलब जो जोत जलनी है ना, वो उन्हीं उसी उन्हीं चीजों से जलनी है। और ये यूनिवर्सल है कि गुरुजी तो पूरा मौका दे रहे हैं और हमेशा साथ हैं, लेकिन हम ही कहीं ना कहीं नालायकी कर जाते हैं कि जैसा वो चाहते हैं वैसा हम नहीं करते।
बिल्कुल ठीक।
या तो हम हमारी जिंदगी अहम में खराब हो रही है या वहम में खराब हो रही है, और वो अहम और वहम दोनों से दूर करने आए हम। गुरुजी ने इतना सिंप्लीफाई करने के बाद भी फिर वापस मुड़ जाते हैं। पहले जिन चक्करों में काट के आए और जिनका कुछ सिला नहीं मिला और उन्हीं से उन्हीं से पीछे छुड़ाने के लिए गुरुजी ने अपनी शरण में लिया, उसके बावजूद फिर वापस उन्हीं रास्तों पे चल रहे हैं। मतलब सामने मंजिल है लेकिन फिर भटक के जो है ना पूरी दुनिया के चक्कर काटने के लिए।
और यही जब शिव पुराण की बात आई थी तो एक अंकल ने से सवाल किया था कि अंकल गुरुजी सबको पढ़ने के लिए बोलते थे, तो मेरे को जो भाव दिया था, मेरे को ये था कि गुरुजी ये शिव पुराण में एक एक शब्द वो है जो गुरुजी की व्याख्या करता है, लेकिन गुरुजी ये कहते थे कि मेरे को पाना, शिव पुराण के हिसाब से देखोगे तो जन्मों जन्म बीत जाएंगे। पार्वती जी को भी जो है ना कितनी तप करना पड़ा, बहुत कठोर तपस्या करनी पड़ी थी। एक वो उनका, उनको पाने का तरीका है जो महाशिव पुराण में लिखा है। एक वो तरीका है जो गुरुजी ने आया और आपको बिना पिछले कर्मों के किसी कोई चीज उनको अच्छी लगी या आपके कोई पूजा पाठ है जो उनको भाग गया और वो आपको अपनी शरण में खुद पकड़ के लेके गए। एक भी संगत ऐसी नहीं है जो ये संगत ये कह सके कि मैंने गुरु जी को पाने के लिए या महाशिव को पाने के लिए कोई ऐसा कोई कठोर तप किया है, कोई विधि विधान से कोई पूजा पाठ किया है, कोई मंत्रों को आ, साधा है, कुछ भी नहीं किया। और वो जिसका कल्याण करना है उसको पकड़ के और उससे करा रहे हैं, उसको साथ साथ बैठा के। इससे बड़ा सतगुरु, वो कहते हैं कि जो अंधेरे से निकाल के उजाले की ओर ले जाए तो गुरु वो है, जो उसकी जो व्याख्या है गुरु की, तो वही है।
करेक्ट। करेक्ट। गुरु जी तो भाव के भूखे हैं, बस उनको भाव देखना है। ये आस्था है वो देखनी है संगत में।
हाँ,
और आपने ठीक कहा।
कोई ऐसी चीज मार्केट में नहीं, मार्केट में कोई ऐसी चीज नहीं मिलती जो गुरुजी को चाहिए। गुरुजी को जो चाहिए वो आपके अंदर है, बस मालिक की कृपा हो जाए, उसको इस्तेमाल करना आ जाए।
करेक्ट। करेक्ट। ठीक है अंकल, बहुत ही सुंदर शब्दों में आपने गुरु परिवार के आग्रह पे आपने बहुत कुछ अच्छी अच्छी बातें बताई हैं, अच्छे अच्छे संदेश दिए हैं। उम्मीद है कि गुरु संगत इन संदेशों को ध्यान से सुनेगा, मनन करेगा। गुरु परिवार की तरफ से बहुत बहुत आभार। महाराज की कृपा हम सब पर बनी रहे।
जय गुरु।
इसी के साथ ही हम सब गुरु महाराज।